नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं खास खबर। तमाम उतार चढ़ाव के बाद भारत और चीन के बीच तनाव कम होने के संकेत मिलने लगे हैं। इसका असर ये दिखा कि चीन को Pangong झील के पीछे हटने का फैसला लेना पड़ा। इसे दोनों देशों के बीच विवाद का अंत कहा जा सकता है, बल्कि विवादों की समाप्ति की दिशा में एक शुरुआत के तौर पर देखना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों देशों के बीच अभी एक ही बिंदु सुलझा है, जबकि तमाम अन्य पहलू अभी भी उलझे हुए हैं। लेकिन आगे अभी और क्या होगा उसके लिए देखिए हमारी ये रिपोर्ट। रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि चीन और भारत के बीच हुए समझौते के बाद जल्द ही पूर्वी Ladakh में Line of Actual Control यानी LAC पर फिंगर 3 और 8 के बीच के इलाकों को फिर से नो मैंस लैंड के रूप में बहाल कर दिया जाएगा। लेकिन फिलहाल इस मामले में ना तो चीन और ना ही भारत की सेना गश्त लगाएगी। ये व्यवस्था तब तक जारी रहेगी जब तक इस पर दोनों देशों की सेना के बीच कोई आम सहमति नहीं बन जाती। नवंबर 2019 से पहले की स्थिति होगी बहाल। इसका मतलब है कि चीन की सेना फिंगर 5 और 6 तक पीछे हट जाएगी, जबकि भारत की सेना फिंगर 3 और 4 तक पीछे हटेगी। Pangong में अभी ये देखना बाकी है कि चीन की सेना के जवानों ने फिंगर 4 और 5 के बीच पीछे हटना शुरू कर दिया है। ये बताना जरूरी है कि नवंबर 2019 से पहले की स्थिति वही है जो मार्च 2012 की स्थिति है। आखिर कैसे हुआ चीन राजी? चीन ने मांग रखी थी कि भारत को फिंगर 3 और 4 के इलाकों में सड़क और भवन के निर्माण कामों को रोक देना चाहिए। अगर अभी तक जो जानकारी मिल रही है, भारत ने ऐसा नहीं किया है, क्योंकि चीन ने भी अपने कब्जे वाले इलाके में जमकर टेंट भी लगाए हैं और निर्माण के काम भी किए हैं। सामरिक मामलों के जानकार और लंदन स्थित किंग्स कॉलेज के प्रोफेसर हर्ष पंत का कहना है कि 10 महीनों तक टस से मस नहीं होने वाला चीन आखिर पीछे हटने को तैयार ऐसे ही नहीं हो गया। वो कहते हैं कि चीन ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि भारत की सेना ने पूर्वी Ladakh और कैलाश पर्वत के आसपास के ऊंचे पहाड़ी इलाकों पर मोर्चे संभाल लिए हैं। और भी कई वजह रही। भारत और चीन के बीच कमांडर स्तर की बातचीत तो लगातार चल रही थी, मगर पिछले दिनों राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भी चीन के अपने समकक्षों के साथ दोनों देशों के बीच 10 महीनों से चल रहे तनाव को कम करने के लिए बातचीत भी की। बातचीत के बाद केंद्रीय रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने संसद में कहा कि चीन के साथ Pangong झील के उत्तर और दक्षिणी तट पर सेना के पीछे हटने का समझौता हो गया है। रक्षा मंत्री ने भी इस बात का खुलासा किया कि भारत की सेना ने कई ऊंचे पहाड़ों पर मोर्चा संभाल रखा है। Rajnath Singh का कहना है कि टकराव वाले क्षेत्रों में डिसएंगेजमेंट के लिए भारत चाहता है कि 2020 की फॉरवर्ड डिप्लॉयमेंट्स या आगे की सैन्य तैनाती जो एक दूसरे के बहुत नजदीक है वो दूर कर दी जाए और दोनों सेनाएं वापस अपनी अपनी स्थायी और पहले से सामान्य चौकियों पर लौट जाएं।
अब आगे क्या हो सकता है? चीन और भारत के बीच अगले दौर की बातचीत जल्द ही होने वाली है, जिसमें दोनों देशों की सेना के बीच बाकी की औपचारिकताएं पूरी की जाएंगी। रक्षा विशेषज्ञ के अनुसार Pangong सेक्टर में चीन ने कुछ हथियारबंद गाड़ियों और टैंकों को पीछे जरूर कर लिया है, लेकिन सैनिकों की पोजीशन में अभी तक कोई बदलाव नहीं दिख रहा है। लेकिन सामरिक मामलों के जानकारों के मुताबिक अभी तो ये एक पहल है और अभी दोनों देशों के बीच कई और दौर की बातचीत होगी, जिसमें डेपसांग और दूसरे कई अहम बिंदुओं को उठाया जाएगा और उनका समाधान किया जाएगा। Bureau report, News World India.
खास खबर में बस इतना ही। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।